हलो और वेलखम तो जड़ो मेरे अमी सब्सक्राइब जब करें ए इस जाफ़ है मैंतरर्फ कश्वर कहिं हाँ दोस्तो आज के सी विडियो में उटिफिकेशन को इस यह पौद के बारे में आपको बताने जा रही हूं इसके फाइदे जानकर आप हैरान हो जाएंगे तो ये जो पत्ता है जैसे कि आप देखी पा रहे होंगे आपने अंदाजा लगाई लिया होगा इससे कहते हैं तेजपत्ता ये हमारे खाने के स्वात को तो बढ़ाता ही है साथी साथ हमें कई बड़ी बड़ी बिमारियों से बचाता भी है तेज पत्ता यानि की बे लीफ एक ऐसी ओश्चदी है जो कई बड़ी बड़ी बिमारियों को हमसे दूर रखती है हम सभी के किचन में तेज पत्ता होता ही है हमारे खाने के स्वात को ये बढ़ाता है तेज पत्ते में anti-microbial, anti-fungal, anti-bacterial properties होती है इसलिए तो चाहे शुगर की बिमारी हो, चाहे अलजाइमर हो, चाहे दातों का दर्द हो सभी के लिए बहुती ज़्यादा फाइदे मन्द है और ये सारी बिमारिया जो है और भी कई सारी बिमारिया ऐसे गायब हो जाती है जैसे कि कभी आपको थी ही नहीं तेच पत्ता मेडिसन प्रॉपर्टी इससे भरपूर है तो एक-एक फाइदों के बारे मैं आपको डीटेल में बताऊंगी इसलिए तो दोस्तों तेच पत्ते का अयुर्वेद में इतना ज्यादा महत्व है तेज पत्ते आपको किसी भी grocery shop में बहुत ही सस्ते दामों में मिल जाता है करीब 10 रुपे के सारे पत्ते आपको मिलेंगे तेज पत्ते एसे सुखे रूप में होते हैं क्योंकि बजार में लाने से पहले तेज पत्ते को अच्छे से धूप में सुखाया जाता है और तेच पत्ते के जो पौधे का नाम होता है उसका नाम होता है तमाल व्रिक्ष जैसे कि इसका नाम है तमाल पत्र तमाल पत्र यानि की तेच पत्ता और उसके पत्ते जो है पूरे हरे रहते हैं उन्हें धूप में सुका कर हम तक पहुचा आजाता है इसका अगर हम अपने खाने में इस्तमाल करते हैं तो हमारा वात जो है वो कम होता है वात के जो रोग होते हैं वो कम होता है साथ ही डाइजेशन अच्छा होता है और साथ ही हमसे बड़ी-बड़ी बिमारियां भी दूर रहती है इसलिए तो दोस्तों आयर्वेद में कई गंबीर रोगों में तेज लोग वजन कम करना चाहते हैं अपने मोटापे से परिशान है उन लोगों को तेज पत्ते का पानी सुबक खाली पेट रोज जरूर पीना चाहिए तो इस पानी को कैसे बना जाता है चलिए देख लेते हैं फटा-फट से तो एक पतीले में आप एक ग्लास पानी डाल दे और इसमें हम डाल देंगे तेच पत्ते अब कम से कम दो से तीन तेच पत्तो को पानी में डालें पानी में डालने से पहले से धुझे जरूर उसके बाद आप पानी में मिलाइ और इसे Editor कर नियुक्छी सब्सक्राइब ‫ डूड़ दोड़ी होगी तो भूडस्य जरूरी और ज स्वेट लोस ट्रेंग को आप सुबह सुबह खाली पेज ले कुछ भी खाने पीने से पहले आप इसे ले और आपको इसका सेवन गरम-गरम ही करना है तो ही शरीर में जमीवी चरवी तेजी से कम होगी अब इसे आप खूब अची तरीके से उबाले कम से कम 10-12 मिनिट के लिए लोस से मीडियम फ्लेंप पर इसे उबाली ताकि तेज पत्ते का सारा पोशक तत्वा इस पानी में आ जाएगा तेज पत्ते का जोई पानी है से आपका वजन कम हो गाई साथी साथ दोस्तों बड़ी बड़ी बिमारियों से भी आपको बचाए रखेगा साथी साथ जॉइं पेंट जोडों के दर्द से हमें रहत दिलाता है चाहे कितना भी पूराना जोडों का दर्द ही क्यों ना हो गुटनों का दर्द हो कमर दर्द हो बिल्कुल खतम हो जाएगा यह जो पत्ते होते हैं तेज पत्ते इन्हें जब हम खाने में डालते हैं तो हमारा खाने का स्वा तरीके से आप तेजपत्य का सीवन कर सकते हैं तो पहला यह हो गया कि आप समझाया न Hahn ये जैसे हम चाई पीर ना दोस्तों बस उसी तरीके से सिप ले लेकर इस पानी को पीना है कम से कम 15-20 दिनों के लिए आप इस तेजपते के पानी का सेवन जरूर करें आपको 15-20 दिनों के अंदर ही पता लगने लगीगा कि आपका मोटापा तेजी से कम हो रहा है ये ड्रिंक इतना ज्यादा असरद है अलजाइमर की जो बिमारी होती है भूलने वाली बिमारी उसमें भी आप तेजपते का पाउडर का इस्तमाल कर सकते हैं उसका सेवन कर सकते हैं बहुत से लोग को आपने देखा होगा कि एक उम्र के बाद भूलने की वाली बिमारी शुरू हो जाती है तेजपते के पाउ होगा कि टेज पत्य के से को अगर में साज़ है मालश में भी هAng कर दो था साथी तर्दी जुखाम में में भी एटाका कि इन ना कर लें कि कम से कम बावडर आप भॉक्ण टेच पते कर लें और यह पावडर को आप इस तारीक में यह फुर वन स्टूर कर सकते हैं औरalaywater के रोज एक छोटा चमच तेज़ पते का पाउडर जरूर ले अगर चमच बढ़ा है तो आधा चमच आप तेज़ पते का पाउडर ले अगर आपके दातों में दर्द रहता है दातों में पीला पन है दात में सडन है तो इस तरीके से आप पाउडर ले ले एक चुटकी करके रेडी किया है आप चाहें तो इस पाउडर को भी पानी में उबाल करके चान करके पी सकते हैं इससे आपका मोटापा कम होगा जिन्हें शुगर की बिमारी है डाइबिटीज है उन्हें भी तेजपते का सेवन ज़रूर करना चाहिए ब्लड शुगर लेवल को कट्रोल कर किसी ना किसी रूप में तेजपते का सेवन ज़रूर आपको करना है इससे आपका ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रहेगा आपकी मेमरी शार्प होगी आपको सर्दी खासी बदंदर जोडों के दर्थ से आपको हराब मिलेगा या फिर आप इस तरीके से बटर मिल्क मे भी एक चोटी चमच तेजपते का पाउडर डालके आप पी सकते हैं यकीन मानिये दोस्तों इसका अगर आप डेली इस्तमाल करते हैं रोग सेवन करते हैं तो बड़ी-बड़ी बिमारिया हमसे दूर रहती है सौंदरी के अगर हम बात करें बालों के अगर हम बात करें तो उसमें दोस्तों तेजपते को पानी में उबाल करके उस पानी से अगर आप अपने बाल दोते हैं तो आपके बालों से डैंडर्फ की परिशानी जू लीक की परिशानी बिलकुल खतम हो जाती है साथी साथ अगर आपके बालों में किसी तरीकी का इंफेक्शन है फंगल इं है साथी डांड्रफ को बिल्कुल जड़ से खतम कर देता है और साथी साथ आपके बाल काले घने लंबे और मजभूत होते है यदि आप तेज पत्ते के के तेल से भी आप अपने बालों की मसाज कर सकते हैं से बाल ज vagy काले घंए लंबे मसबूत होते हैं तो इस तरीके से देज पत्ते के कई सारे सेवन मैंने आपको बताया है छाचके साथ आपको दही के साथ पानी में उबाल करके पीने के लिए बताया है जो भी तरीका आपको अच्छा लगे उस तरीके से आप तेज पत्ते का सेवन कर सकते हैं या फिर इस तरीके से गरम पानी के साथ तेज पत्ते का पाउडर मिला करके भी आप इसका सेवन कर सकते हैं तो दोस्तों इन रेम उनकी भी मदद हो जाए तो कैसी लगई आपको मेरी वीडियो उमीद करते हैं अच्छी लगए वीडियो अच्छी लगए तो फ्लीज वीडियो की नीचे लाइक कर दीजे चाहिए नोडिकेशन मेरे वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाएंगी ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो पाने के लिए मेरे चानल को सब्सक्राइब जरूर करें मैंने आप लोग के लिए खास एक स्टोर बनाया दोस्तो अमेज़न पे आपको बचेट वाली चीजे जो है आपको वहां पे मिलेंगी मैंने सब्सक्राइब करके रखी है और आप लोग के लिए खास सिलेक्ट करके रखी है मेरे स्टोर में तो उसे चेक आउट करना बिल्कु के दिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी वहां से जाके आप चेक आउट कर सकते हैं आप भारी डिस्काउंट में चीजो को परचेज भी कर सकते हैं थाक्यू सो मुच पॉज इन्स वीडियो पर आइंस मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई टेक के लिए कर दिस्की धना भी कर सकते हैं